दोस्तो हम सब बाइबिल के अंदर बताये गए ऐसे लोगों और नबियों के बारे में देखते हैं जो परमेशों के कहे अनुसारी काम किया करते थे और परमेशों उनके कामों से खुस भी होता था लेकिन आज के इस वीडियों में हम बात करेंगे बाइबिल के ऐसे तीन लोगों के बारे में जिनोंने परमेशोर की आवाज को सुनने से इंकार किया और फिर उनके जीवन में क्या हुआ सबसे पहला नाम आता है योना नभी योना नभी का जीवन कई मुदों से ग्रसित था किसी भी काम को लेकर इमोसनल होने के अलावा उसके जीवन में बहुत ही गहरा मुद्दा था योना ने परमेशोर के आवाज को इंकार करने का प्रयास किया क्योंकि वह नहीं चाहता था कि उन लोगों को बचाया जाए जिनों ने इतनी बुराई की थी असूरियों ने बहुत लोगों को जिंदा जलाया था योना ने देखा था कि इसरायल का उतरी राज उन असूरियों द्वारा कबजा कर लिया गया था और तितर बितर कर दिया गया हम योना के क्रोध का अंदाजा इसी से लगा सकते हैं कि जब परमेशों ने उन लोगों को चेतावनी संदेश देने को कहा परमेशों ने बोला था कि असूर का महानगर निर्वे को नश्ट कर देगा तब योना इस बात को समझ गया था कि अगर वे लोग चेतावनी सुनकर पच्चताप करेंगे तो परमेशों उन्हें माफ कर देगा इसलिए योना जान बुझ कर भागा कि उन लोगों तक परमेशों का वशन नहीं पहुँचे ताकि वे नियाय का सामना कर सके योना अध्याई एक उसका एक से छे में लिखा है योना का यह वशन अमिताय के पुत्र योना के पहुँचा उठकर उस बड़े नगर निनवे को जा और उसके विरुद प्रचार कर क्योंकि उसकी बुराई मेरी द्रिष्टी में बढ़ गई है प्रन्तु योना यहोवा के समुख से तरसिस को भाग जाने के लिए उठा और यापो नगर को जाकर तरतिस जाने वाली एक जहाज पाया और भाड़ा दे कर उस पर चड़ गया कि उनके साथ होकर यहोवा के समुख से तरसिस को चला जाए तब यहोवा ने समुंद्र में एक प्रशंड आंधी चलाई और समुंद्र में बड़ी आंधी उठी यहां तक कि जहाज तूटने पर था तब मालाह लोग डर कर अपने अपने देवता की दोहाई देने लगे और जहाज में जो वे पार की समगरी थी उसे समुंद्र में फेकने लगे कि जहाज हलका हो जाए प्रन्तु योना जहाज के निचले भाग में उतर कर सो गया था और गहरी नीद में पड़ा हुआ था तब माजी उसके निकट आकर कहने लगा तु भारी निद में पड़ा हुआ क्या करता है उट अपनी देवता की दोहाई दे संबव है कि परमेशोर हमारी चिंता करे और हमारा नास नहो दोस्तो योना नभी परमेशोर का भय मानने वाला वेक्ति था फिर वह कैसे किसी का विनास की इच्छा रख सकता है आखिरकर योना नभी परमेशोर का आग्या पालन किया और महन मगर के पेट में तीन दिन बिताने के बाद नीनवे के लोगों को चेतावनी संदेश दिया तेरा जो क्रोद भड़का है क्या वह उची थे इस पर योना उस नगर से निकल कर उसकी पूरव और बैठ गया और वहाँ एक छपर बना कर उसकी छाया में बैठा हुआ यह देखने लगा कि नगर को क्या होगा तब यहवा परमिशों ने एक रेड का पेड लगा कर ऐसा बढ़ाया कि योना के सीर पर छाया हो जिससे उसका दुख दूर हो योना उस रेड के पेड के कारण बहुत ही आनंदित हुआ बिहान को जब फटने लगी तब परमिशों ने एक कीड़े को भेजा जिसने रेड का पेड ऐसा काटा कि वह सूख गया जब सूर्य उगा तब परमिशों ने पुरवाई बहा कर लू चलाई और घाम योना के सीर पर ऐसा लगा कि वह मुर्जा खाने लगा और उसने यह काकर मिर्तियू मांगी मेरे लिए जिवित रहने से मरना ही अच्छा है परमिशों ने योना से कहा तेरा क्रोध जो रेड के पेड के कारन भढ़का है क्या वो उची थे उसने कहा हाँ मेरा जो क्रोध बढ़का है वो अच्छा ही है वरन क्रोध के मारे मरना भी अच्छा होता तब यहवा ने कहा जिस रेड के पेड के लिए तूने कुछ परिस्रम नहीं किया न उसको बढ़ाया जो एक ही रात में हुआ और एक ही रात में नास भी हुआ उस पर तू ने तरस खाई है फिर यह बड़ा नगर निन्वे जिसमें एक लाख बीस हजार से अधिक मनुष्य हैं जो अपने दाहिने बाये हाथों का भेद नहीं पाचानते और बहुत घरेली पसू भी उसमें राते हैं तो क्या मैं उस पर तरस ना खाऊं। दूसरा नामाता है कैन दोस्तो कैन आदम का पहला बेटा था और किसान भी था इसी ने अपने भाई को मार डाला था एक दूसरे का हत्या करना इतिहास में सबसे पहले यही घटना सुरू हुआ दोस्तो आदम और हवा जब अदन से निकाले गए थे उसके बाद उनसे कैन और हाबिल ने जनम लिया कैन तो किसान बन गया और हाबिल चरवाहा बना बाद में दोनों जब परमेशों को भेट अरपन करने गए इस प्रकार लिखा है उद्पत्ति अध्याए चार उसका तीन लोठो बच्चे भेट चढ़ाने ले आया और उनकी चर्भी भेट चढ़ाई तब यहवा ने हाबिल और उसकी भेट को तो ग्रहन किया प्रतु कैन और उसकी भेट को उसने ग्रहन ना किया तब कैन अतिक रोधित हुआ और उसके मूँ पर उदासी चा गई तब यहवा ने कैन से कहा तु क्यों क्रोधित हुआ और तेरे मुँआ पर उदासी क्यों छागई है यदि तू बाला करे तो क्या तेरी भेट ग्रहन न की जाएगी और यदि तू बाला ना करे तो पाप द्वार पर छीपा रहता है और उसकी लालसा तेरी और होगी और तू उस पर प्रभूता करेगा तब कैन ने अपनी भाई हाविल से कुछ कहा और जब वे मैदान में थे तब कैन ने अपने भाई हाविल पर चड़ कर उसे घात किया यहां हम देख सकते हैं जब कैन का भेट ग्रहन नहीं किया गया तो वह क्रोधी थो गया परमेशोर ने कैन से सवाल किया तुम क्यों क्रोध उसका जवाब वो जानते थे लेकिन वो चाते थे कि कैन इस बात को जाने और हिंसा और क्रोध के खीचे जाने से बचे रहे कैन को परमेशोर ने पाप की विनासकारी सकती के बारे में चेताउनी दी थी कैन या तो पाप का विरोध कर सकता था और आसिस पा सकता था या फिर पाप के आगे जुक कर ना सो सकता था दोस्तो अगर हम परमेशोर के हाथ में अपना जीवन समर्पित कर देते हैं तो हम अपने जीवन में पाप आने से रोकते हैं कैन तो परमेशोर के वचन का इंकार करके पाप के रास्ते पर चल रहा था और पाप के विलासा में फस गया लेकिन हाबिल परमेशोर के रास्ते में चला तीसरा नाम आता है सुलमान दोस्तो सुलमान की कहानी बाइबिल में सबसे दुखद कहानियों में से एक है इसने परमिशोर के द्वारा राजा के लिए लगाई गई सभी प्रतिबंद नियमों का उलंगन किया था जो लिखा है विवस्ताविवरन अध्याय 17 उसका 16 और 17 में और वह बहुत घोड़े न रखे और न इस मनसा से अपनी प्रजा के लोगों को मिश्रे में भेजे कि उसके पास बहुत से घोड़े हो जाए क्योंकि यहवा ने तुम से कहा है कि तुम उस मार्ग से फिर कभी न लोटना और वह बहुत इस्तिरिया भी न रखे ऐसा नहों कि उसका मन यहवा की ओर से पलट जाए और नहों अपना सोना रूपा बहुत बढ़ाए परमिशोर के मना करने के बाद भी सुलमान ने मीसर से घोड़े, सोना चांदी और अन्य देसों से कई सारी इस्तिरियों को पत्नी बना कर ले आया यही उसकी अंतिम पतन की सुरुवात थी सुलमान पाप की जाल में गीर चुका था परमिशोर की चिताउनी के बावजूद भी वो मुर्ती पूजा करने वाले देसों के रास्ते पर चल रहा था परमिशोर ने पहले ही उसे चिताउनी दी थी जो लिखा है पहला राजा नौ उसका पाँच से साथ में जैसे कि मैंने तेरे पिता दाउद को वचन दिया था कि तेरे कुल में इसराइल की गदी पर विराजने वाले सदा बने रहेंगे प्रन्तु यदि तुम लोग वा तुम्हारे वन्स के लोग मेरे पीशे चलना छोड़ दे और मेरी उन आग्याओं और विधियों को जो मैंने उनको दी है ना माने और जाकर पराय देवताओं की उपासना करे और उन्हें दंडवत करने लगे तो मैं इसराइल को इस देश में से जो मैंने उनको दिया है काट डालूँगा और इस भवन को जो मैंने अपने नाम के लिए पवित्र किया है अपनी दिरिष्टी से उतार दूँगा और सब देशों के लोगों में इसरायल की उपमा दी जाएगी और उसका दिर्ष्टांत चलेगा दोस्तो सायद सुलमान बहुत कम उम्र में ही सिंगासन पर विराज मान हुआ उसे एक औविस वसनी औसर दिया गया था लेकिन बाद में उसने परमेशों के वशन का उलंगन कर दिया बुडापे में उसका मन पराय देवी देवताओ के उपर चला गया उसकी पत्नियों ने उसका मन भाका दिया और फिर परमेशोय का क्रोध सुलिमान पर भढ़का पहला राजा उसका 11 उसका 9 से 12 में तब यहवा ने सुलिमान पर क्रोध किया क्योंकि उसका मन इस्रायल के परमेशोय यहवा से फिर गया था जिसने दो बार उसको दरसंद दिया था और उसने इसी बात के विशय में आग्या दी थी कि पराय देवताओं के पीछे ना हो लेना तो भी उसने यहवा की आग्या ना मानी और यहवा ने सुलमान से कहा तुझे जो ऐसा काम हुआ है और मेरी बंधाई हुई वाचा और दी हुई विधी तुने पूरी नहीं की कि इस कारण में राज जि को निश्चे तुझे चीन कर तेरे एक करमचारी को दे दूँगा तो भी तेरे पिता दावद के कारण तेरे दिनों में तो ऐसा ना करूँगा परन्तु तेरे पूट्र के हाथ से राज ज छीन लूँगा यहां हम देख सकते हैं कि किस प्रकार से सुलमान के द्वारा परमेशोर का आग्या उलंगन करने पर परमेशोर ने उसके राज्य को उसके पुत्र से छीन लिने का वादा किया दोस्तो इन तिनों लोगों के जीवन की घटनाओं से हमें सीखने का जरूरत है कि हम कभी भी परमेशोर की आवाज को उसके वचन का उलंगन करके अपना जीवन को अच्छा नहीं बना सकते हैं लेकिन अगर हम परमेशोर के वचन का पालन करते हैं तो हम एक अच्छा जीवन बिता सकते हैं आसा करता हूँ आज के इस वीडियो के द्वारा आपको कुछ सीखने को मिला होगा चैनल को सब्सक्राइब कर ले ऐसे ही और वीडियो के लिए धन्यवाद जाय मस्तिकी